हेलो एब्रिवन वेल्कम बेक टू मैं चैनल कैसे आप सब आई होग कि आप सब अच्छी होंगी और अभी साम का टाइम है काफी खुबसूरत नजारा है मैं बैठी हूँ बाल करे में और बहुत ही अच्छी हाँ पी हावा चल रही है अभी आपको बैक कैमरे से दिखा दिती ह साम का नजारा कैसा है तो यह दिखिए साम का टाइम है और कुछ इस तरह का नजारा है थोड़ी दिर में अब यहां पर रात होने वाली है यह दिखिए तो यह है बालकनी और सामने से हैं छट पे जाने वाली सीरिया जो की लोहे की हैं और यहां पर बना हुआ है एक आर्च जो की बहुत सुन्दा लगता है और यह है माल्टे का पेर इसमें देखिए दो छोटे छोटे से माल्टे लगे हुए हैं और माल्टे तो और भी लगे हुए हैं यह माल्टे ठंडियों में होते हैं खाने लायक अभी तो छोटे से हैं और सामने पहाड़ है तो बहुत ही खुबसूरत लगता है और यहां पर मम्मी गई है अपने बगीचे में तो मुझे ना किचिन क्लीन करने थी है आज और यहां पर सफेदी हुई है जो यहां के किचिन थी वो गई है उपर वाले फ्लोर में और अब यह वाले किचिन क्लीन हो जाएगी तो सादे के लिए जो किचिन है वो मतलब यही वाले किचिन यूज होगी तो इसलिए इसकी सफा करंगी करंगी और आप से एक बात कहना चाहती हूँ कि प्लीज व्लॉग को लाइक और शियर कर दीजिगा साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा साथ में बेल अप्शन को भी क्लिक करेगा तो यहां पर जो स्विच बॉरड है वो भी बहुती जदuldade गंदा सा काला सा हो गया था तो उसको मैं कौलिट से क्लीन कर रही थी और मेरी हैलप कर नेको आई है साची तो साची मेरी हम सफाई करने में और आप सुचोगे कि ये फर्स जो है वो रेड क्यों है तो मैं आपको बता दूँ ये फर्स रेड इसलिए है क्योंकि इसमें रेड पेंट हो रखा है और ये उखड़ती थी इसलिए इसमें पापा ने रेड कलर का पेंट कर दिया था ताकि ये उखड़े ना कर दो कर दो कर दो तो पहले मैंने निच्छे वाली फ्लोर की कीचिन किलीन कर ली थी और बाकी में काम चल रहा है अभी तो अब मैं यहां ज़ाड़ो लगा रही हूं इसके बाद लगा लोंगे पोछा तो कैसे लगा आपको आज का छोटा सा व्लोग आई होग की पसंद आया होगा तो अब इस व्लोग का मैं ही प्रेंट करूंगी मिलोंगी नेक्स्ट व्लोग में थेंक्स पॉर वाचिंग और बाबाई झाल